ओम स्री गने सायनम दोस्तो एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं छे मार्च बुद्दवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन तुला राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगस रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए बुद्दुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शयोग प्राप्त होगा जो आपको काफी सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रत्साहित करेंगे दोस्तों आपको अपने कारचित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तों आज का दिन आर्थिक दरश्टी कौन से आपके लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों आपकी आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके विवसाय में विवरत दी होगी आमंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा सावनजस बनाकर रख पाएंगे दोस्तों आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वहें आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे जिन साथी साथ धर्मिक क्रियकलापों में विविरद्धी होगी और आप उनके ऊपर खर्च भी कर सकते हैं शंगर्स करने के बाद कारों में आपको सफलता आज अवस्से ही प्राप्त होगी यदि आप किसी यात्रा के लिए जाने के इक्षा रखते हैं तो वह भी प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कारे छित्र में अपनी मेहनत जारी रखते हैं तो उसका सुबभल आपको अवस्से ही प्राप्त होगा दोस्तों यह आप मान कर चलिए कि आज का समय पूर्ण रूप से आपके लिए हैं बस आपको अपना अच्छा प्रदसन प्रतेक छित्र में देना होगा ताकि आप उसके पैणाम सरूप प्राप्त हुए हर सुक को अच्छे से भोग सकें और इसी कारण आपका मनोबल भी बड़ेगा जिसके कारण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उर्जा के बल पर आप हर चिनोतियों का डट कर शामना भी करेंगे और उस पर आपको शफलता भी प्राप्त होगी जिससे आपके खुसी दूग नहीं हो जाएगी और आपका दिन काफी आनंद में बीतेगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आपके लिए आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समयले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं दोस्तो परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्धी हो सकती है यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगे या दोस्तो साथ साथ पैसे के लेंदेन में भी आज आपको साथानी रखना आती आवसक है तता किसी भी अन्य व्यक्ति को धन देना नुकसान दायक हो सकता है इस दिन मानसिक असांती तता तनाव पूर्ण इस्तितियां जादा हो सकती है इसलिए किसी भी तरह का ठोस निर्न लेने से पहले आपको कई बार सोच विचार आवस से ही कर लेना होगा यह आपके लिए काफी फाइदेबंद साबित होगा दोस्तो साथी साथ क्रोध पर नियंतन एम वानी पर आपको आज सैयम रखनी की अतियावशक्ता है अन्यथा विवाद की इस्तियां बन सकती है परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा लेकिन ध्यान रहें कि आपकी बातों से किसी को ठेस ना पहुचे जिया दोस्तो अगर आप परिवार को जोड़ कर रखना चाते हैं तो आपको अपने जीवन में कुछ समझोतों के लिए तयार रहना होगा अन्यथा इस्तिती आपके नियंतर से बहार हो सकती है आपको परिवार के लोगों के साथ धन सम्मंदित समस्याओं को भी सुलजाना होगा और अपनी और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तयार रहना होगा दोस्तो साथी साथ उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा पृतिक्षा करनी होगी कोई कि फिलाल उनके लिए अधिक अच्छा आवसर दिखाई नहीं दे रहा लेकिन आपको हिम्मत हारने की बिल्कुल भी आवशकता नहीं है क्योंकि मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के सी रहने वाली हैं दोस्तो यदि आप अपने प्रेमी प्रेमी का को प्रपोज करना चाते हैं तो कर सकते हैं या फिर अपने मन की बात शेयर करना चाते हैं तो वह भी कर सकते हैं इसके लिए समय काफी अनुकूल हैं दोस्तो आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे, आपसी संबंदों में गहनिश्टता आपको एक नई इस्पूर्ती प्रदान करेगी, जीवन साती का भी आज आपको पूरा शहयोग प्राप्त होगा, साती सात विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा आज आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के अनेको योग बन रहे हैं, ग्रहनक शत्रों के अनुकूल रहने से आसमिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं, दोस्तो आपको पैसे के लें देन में भी अधिक फायदा होगा, रुक हुए सभी कार्रें आज आज चीश्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो वैपार विस्तार की आज आप नहीं योजनाएं बनेंगे वैपार को लेकर भी आज आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथ इसाथ आज आप भी निवेस कर सकते हैं जो भविस्ते में चलकर आपके लिए काफी लाबदाइक साबित होंगे नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन भहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगा सुनों का भी सहारा लेना पढ़ सकता है और साथिसाथ आपको अपने खानपान पर भी विशेश रूप से ध्यान देने की दोस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या है दोस्तों आज आप इस नान आदी से निर्वत रहुने के बाद भगवान बजरंग बली जी की प्रतिमा के सामने एक चमेली के तेल का दीपक अवश्य जलाएं और साथिसाथ वहीं करने मातर से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों का अंत करेंगे और आपको सीग रही सुब फलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कार बहुत यासनी से भगवान बजरंग बली के असिरवाद से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान बजरंग बली का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्वोक्स में जै बजरंग बली अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद